Hello friends, welcome to Ivaan's World. So आज की नई रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सो आज की रेसिपी मैं मूली से बना रही हूँ, मूली की खस्ता कचौरी की रेसिपी। सो इसके लिए मैंने छः से सात मूली ले ली। आप देख सकते हैं छोटी छोटी मूली है मेरी, आप उस उस अनुसार ले लें, बड़े रहे तो थोड़ा कम लेना है। और सबको मैं इसके जड़ को थोड़ा काट दूँगी और छील लूँगी अच्छे से, और इसे हम वॉश कर लेंगे, अच्छे से धो लेंगे मूली को। और उसके बाद हम एक ग्रेटर से मूली को ग्रेट कर लेंगे। सो सारी मूली को हम ग्रेट कर लेंगे। आप देखिए मैंने मूली को धो लिया और एक पतले वाले ग्रेटर से सारे मूली को हम ग्रेट कर देंगे, कद्दूकस आप बोल सकते हैं, कद्दूकस कर देंगे। सो इसी तरह से सारी मूली को मैं ग्रेट कर लूँगी और उसके बाद हम आगे की रेसिपी स्टार्ट करेंगे। और ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है, आप इसे ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। और ये मूली की कचौरियाँ बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। सो आप इसे ट्राई करें। सो देख सकते हैं मैंने सारे मूली को छील लूँ, छील ली हूँ, कट करके, छील कर धोकर और उसे ग्रेट कर ली हूँ। उसके आगे पीछे का मुंडी कट कर देना है। सो अब हम एक प्लेट लेंगे और उसमें दो कटोरी गेहूँ के आटे डालूँगी। मैं ये रेसिपी सिर्फ गेहूँ के आटे से बनाऊँगी। सो गेहूँ के आटे दो कटोरी डालना है। उसके बाद हम इसमें महीन महीन कटा हुआ हरी मिर्ची डालेंगे। देख सकते हैं मैंने कितनी बारीक काटी है हरी मिर्ची को, और बारीक लहसुन की आठ दस कलियां कट की हुई, और जो मूली जो हमने ग्रेट कर कर रखा था वो सारी मूली डाल दूंगी। इस रेसिपी में पानी का यूज कम करना है क्योंकि मूली पानी छोड़ता है, सो उसी के पानी से हम आटा सान लेंगे, आटे को गूँथ लेंगे। सो हम उसमें नमक डालेंगे स्वादानुसार, जितना क्वांटिटी में आप ले, ली, लिए हैं आटे और मूली को उस अनुसार थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा अजवाइन मंगरेला। सो देख सकते हैं अजवाइन मंगरेला, थोड़ा अजवाइन और डालूंगी क्योंकि अजवाइन हेल्थ के लिए अच्छा होता है। और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और थोड़ा कस्तूरी मेथी, बस इन इन सब चीज़ों को डाल दें। और एक चम्मच ऑयल डालना है, उस अनुसार मैंने अंदाज से डाल दिया है। एक चम्मच आप ऑयल, रिफाइन ऑयल डालें और इसे हम अच्छे से गूँथ लेंगे। पहले हम मूली से ही आटे को गूँथेंगे, अगर बाद में मुझे पानी का ज़रूरत पड़ेगा तब मैं पानी लूँगी। सो बाद में आप अगर मूली में जो पानी है उससे अगर आटा गुथ गुथ गुथा जाता है तो उसी से गूँथ लेना है, और नहीं तो थोड़ा बहुत पानी का ज़रूरत पड़ता है तो थोड़े थोड़े करके पानी डालें। और सख्त आटा हमें गूँथना है, आटा मुलायम नहीं गूँथना है। सो देख सकते हैं, आपको दिखाती हूँ मैं किस तरह से आटा गूँथना है। सो आटा गूँथ चुका है और इस तरह से आटा होना चाहिए। और आटे को हम पाँच दस मिनट के लिए रेस्ट करने छोड़ देंगे। दस मिनट बाद आप देखेंगे आटे को निकाल कर उससे देख सकते हैं मुझे जितनी पूड़ियाँ चाहिए मैं उसमें बराबर बराबर भाग में बांट ली हूँ और उससे पेड़े बना लेंगे, चिकना कर लेंगे। सो देख सकते हैं इसी तरह से सारे लोई को चिकना कर लें अब हम इसे बेलेंगे। अब चकला बेलना लेंगे और देख सकते हैं हल्का सा उसमें ऑयल लगाएँगे ताकि चिपके नहीं, हमें आटे से नहीं ऑयल से बेलना है, परथन नहीं लेना है। सो हल्का ऑयल लगाकर मैं सारे पूड़ियों को बेल लूँगी। सो देख सकते हैं सारे पूड़ियों को इसी तरह से बेल लें, थोड़ा थोड़ा ऑयल का जब ज़रूरत पड़े डालें। इसी तरह से सारी पूड़ियों को बेल लें और अब जब पूड़ियाँ बेल जाएगी तब हम इसे चलेंगे छानने की ओर। सो इसी तरह से सारी पूड़ियों को गोल गोल चिकना करके बेल लें अच्छे से। अब हम कढ़ाई चढ़ाएँगे गैस पे और गैस ऑन करेंगे और इसमें रिफाइन ऑयल डालेंगे। सो आप ऑयल तेल कुछ भी डाल सकते हो। सो ऑयल डालें, उसे अच्छे से गर्म होने दें। जब अच्छे से गर्म हो जाए ऑयल तब हम उसमें पूड़ियाँ डालेंगे और पूड़ियों को पलट पलट कर तल लेंगे। सो दबा दबा कर फुलाएँगे। फूल पूड़ियाँ देख सकते हैं कितनी अच्छी फूल रही है, फूली हुई फूली पूड़ियाँ बनेगी और ये पूड़ियाँ बहुत ही टेस्टी बनती है। इसे आप सॉस के साथ खा सकते हैं, ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हैं, हरी चटनी, धनिया की चटनी, पुदीने की चटनी के साथ या टोमेटो सॉस के साथ या चाय के साथ, जिस चीज़ के साथ से आप खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है पूड़ियाँ। सो ये नाश्ते में आप ये पूड़ियाँ बनाएँ और खाएँ, बच्चों को खिलाएँ, बच्चों को भी ये पूड़ियाँ बहुत पसंद आती है। सो ये मूली की इस तरह की खस्ता पूड़ियाँ बहुत टेस्टी लगती है। इसी तरह से हम सारी पूड़ियों को तल लेंगे। देख सकते हैं पूड़ियाँ हमारी कितनी फूल रही है। मैं आपको ये पूड़ी दिखा रही हूँ, देखिए कोई कोई पूड़ियाँ नहीं फूलेंगी क्योंकि लहसुन भी डाला गया और मिर्ची इसके वजह से फूल नहीं पाती है, लेकिन कुछ कुछ पूड़ियाँ देख सकते हैं बहुत अच्छे से फूल रही है। और इसे धीमी आंच में पकाएं, पहले हाई फ्लेम पे डालें पूड़ियों को, फिर फ्लेम लो करके अच्छे से पका लें ताकि अंदर से कच्चा नहीं रहे, और कच्चा रहेगा नहीं, अच्छे से पक जाएगा। सो इसी तरह से हम सारी पूड़ियों को तल लेंगे और देख सकते हैं कितनी अच्छी मेरी पूड़ियाँ ब्राउन हुई है। इसी तरह से सुनहरा रंग की पूड़ियाँ बन जाएगी सारी। सो सारी पूड़ियों को आप इसी तरह से तल लें, उसके बाद हम सर्विंग करेंगे। सो मैं आपको कुछ कुछ पूड़ियाँ दिखा रही हूँ कि इस तरह से धीमी आंच में तलें, पहले हाई फ्लेम में डालें और उसके बाद आँच को धीमी कर दें, उसके बाद पूड़ियों को दोनों साइड से अच्छे से पका लें। सो मेरी सारी पूड़ियाँ अब बनने वाली है, उसे अब हम सर्विंग करेंगे, प्लेटिंग करेंगे। सो ये ये रेसिपी अगर आपको हमारे चैनल की रेसिपी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लें और हमें सपोर्ट करें। सो मैं इसी तरह से अच्छी अच्छी रेसिपी डालती रहूँगी। सो देख सकती है पूड़ी मेरी कितनी फूली है, थोड़ा शेप इसका गोल नहीं हो पाया है लेकिन फूली बहुत अच्छे तरीके से है। सो अब मेरी सारी पूड़ियाँ बन चुकी है, अब हम इसे सर्व करेंगे। एक प्लेट लेंगे, बीच में एक कटोरी डालेंगे।
उसमें हम टोमेटो सॉस डालेंगे। मैं इसे टोमेटो सॉस के साथ ही सर्व कर रही हूँ। सो इसे टोमेटो सॉस बीच में डालेंगे और साइड साइड में देख सकते हैं कितनी करारी करारी और टेस्टी पूड़ियाँ। इसे आप सादा भी खाएँगे तब भी अच्छी लगेगी सिर्फ़ पूड़ियाँ। इसे आप सफ़र में जा रहे हैं तो स्नैक्स के रूप में भी ले जा सकते हैं इस, इन पूड़ियों को। बहुत ही टेस्टी बनती है। मैंने सारी पूड़ियों को सर्व कर दी है और इसी तरह से दो हरी मिर्ची रख दें। जिन्हें पसंद है हरी मिर्ची वो खा सकते हैं। Thanks for watching. Like, share and subscribe my channel.